नमस्कार, News1 India में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रभा जोशी। आज सीएम योगी का संभल दौरा है और कल्कि धाम शिलान्यास कार्यक्रम में सीएम योगी शामिल होंगे। PM Modi कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास करेंगे और PM Modi जनसभा को भी संबोधित करेंगे। तो बड़ी खबर आपको बता दें, जहां आज सीएम योगी संभल के दौरे पर रहेंगे और कल्कि धाम शिलान्यास कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शामिल होंगे। वहीं आपको बताते चले कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया जाएगा और साथ ही साथ प्रधानमंत्री जनसभा को भी संबोधित करेंगे। तो आज जो संभल के दौरे पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, और आपको बताते चले कि आज कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास कार्यक्रम है और शिलान्यास कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शामिल होंगे। और इसी के साथ साथ आपको बताते चले कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से मंदिर का शिलान्यास किया जाएगा और साथ ही जनसभा को भी संबोधित प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश के एक दिवसीय दौरे पर है और इसी दौरान आपको बताते चले कि संभल जिले के दौरे पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी रहेंगे। और आपको बताते चले कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया जाएगा। और चलो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता अतुल शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अतुल, आज मेरा संभल के दौरे पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और साथ ही साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया जाएगा, क्या कुछ तैयारियां देखने को मिल रही है संभल में?
और देखिए, कल्कि धाम आश्रम की अगर आज बात की जाए तो यहाँ पर शिलान्यास समारोह है और उसी को लेकर के प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहाँ पहुंचेंगे और कहा जा सकता है कि सुबह दस बजकर तीस मिनट पर प्रधानमंत्री संभल पहुंचेंगे। ऐतिहासिक दिन की अगर बात की जाए, राम मंदिर के बाद प्राण प्रतिष्ठा के बाद उत्तर प्रदेश संभल में महाराज कल्कि का जो मंदिर है, कल्कि धाम है, वहां पर आज शिलान्यास समारोह है। और सबसे बड़ी बात यह कि कहा जा सकता है विष्णु भगवान के दस गर्भगृह यहाँ पर तैयार किए जा रहे हैं। दस अवतारों की अगर बात की जाए, दस अवतार जो गर्भगृह है वो तैयार की जा रही है। और माना जा सकता है कि कलयुग राजा के आने से पहले, कलयुग नारायण के आने से पहले यहां पर जो मंदिर है उसका तैयारी चल रही है। कहा जा सकता है कि सभी युगों की अगर बात की जाए, भगवान पहले वहां पर आए थे, उस जमीन पर आने के बाद वहां पर मंदिर बनाए गए हैं, लेकिन यहां पर मंदिर भगवान को आने से पहले, अवतार लेने से पहले बनाया जा रहा है। तो कहा जा सकता है कि आज का दिन यानी उन्नीस फरवरी का दिन ऐतिहासिक दिन है। और उसी के साथ अगर बात की जाए, व्यवस्था चाक चौबंद है। प्रशासन की बात की जाए तो चारों तरफ चाक चौबंद व्यवस्थाओं में प्रशासन जुटा हुआ है। प्रधानमंत्री के आगमन को लेकर के अगर बात की जाए, एटीएस की बात की जाए, एनएसजी कमांडो की बात की जाए, तो सभी सुरक्षा व्यवस्था के घेरे को तैयार करे हुए। उसी के साथ जिला प्रशासन की बात की जाए, पुलिस प्रशासन की बात की जाए, उसी के साथ कहा जा सकता है कि बीस हजार।
से ज्यादा साधु संत देश के यहाँ पहुंच रहे हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर भारी तादाद में लोगों को इकट्ठा होने की संभावना जताई जा रही है। एक लाख से ज्यादा के लोगों की बैठने की व्यवस्थाएं की गई हैं। और उसी के साथ अगर बात की जाए तो आज का दिन इतिहास का दिन है और पन्नों में लिखे जाना वाला दिन है। कहा जा सकता है कि जिस तरह से Uttar Pradesh के अंदर अयोध्या में राम मंदिर के बाद कल्कि धाम की जिस तरह से शिलान्यास समारोह है उसमें प्रधानमंत्री खुद पहुंच रहे हैं। वहीं अगर विपक्ष की बात की जाए, असदुद्दीन ओवैसी एक तरफ कहते हुए आए थे कि देश के प्रधानमंत्री को आ, आ, कहीं ना कहीं साधु बन जाना चाहिए, लेकिन वही Acharya Pramod Krishnam की बात की जाए तो उन्होंने कहा है कि हर कोई संत बनना चाहता है, मंदिर मस्जिद में जाने से राजनीति नहीं होती है।
हम्म
तो कहीं ना कहीं अगर बात की जाए राजनीतिक गलियारों में चौबीस चुनाव नजदीक से पहले जिस तरह से संभल की धरती से आज प्रधानमंत्री कल्कि धाम का शिलान्यास करते हुए नजर आएंगे। कहा जा सकता है कि बेहद खास दिन रहने वाला है। कल्कि के आसपास के जो लोग हैं, अचौड़ा क्षेत्र के जो लोग हैं, उनमें इस वक्त खुशी का माहौल है। दो हज़ार सोलह में इसका शिलान्यास समारोह होना था, लेकिन उसी बीच वर्तमान सरकार ने यानी अखिलेश सरकार ने मंदिर पर रोक लगाई थी, जिसके बाद आसपास के लोग बेहद नाराज थे। लेकिन आज की बात की जाए इस वक्त खुशी का माहौल है। लोगों की बात की जाए, लोग इस वक्त बेहद खुश नजर आ रहे हैं। लोगों का कहना है कि कल्कि धाम यानी कलयुग के नरेश कलयुग नारायण यहां पर अवतार लेंगे और उसके बाद कहा जा सकता है कि पहले से ही जो मंदिर है उसका शिलान्यास समारोह होना है, निर्माण शुरू होना है, तो कहा जा सकता है कि बेहद खास दिन रहने वाला आज का।
हम्म अतुल, ये भी जानकारी दीजिए कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ किस वक्त संभल पहुंचेंगे और साथ ही साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस वक्त संभल पहुंचेंगे और क्या कुछ कार्यक्रम, किस तरीके से मिनट टू मिनट कार्यक्रम संभल में रहेंगे प्रधानमंत्री के।
देखिए, प्रधानमंत्री की अगर बात की जाए, साढ़े दस बजे संभल हेलीपैड पहुंचेंगे। वहां पर चार मिनट का स्वागत समारोह रहेगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और जो कल्कि धाम के प्रमुख महंत हैं वो उनका स्वागत समारोह करेंगे। उसके बाद गर्भगृह तक एक मिनट तक पैदल या जो परिक्रमा है वो करते हुए प्रधानमंत्री नजर आएंगे। गर्भगृह में नौ मिनट की पूजा अर्चना करेंगे, शिलान्यास समारोह है वहां पर हिस्सा लेंगे। उसके बाद मंत्रों का उच्चारण होगा और वहां से निकल करके सभा को संबोधित करते हुए नजर आएंगे। सभा को संबोधित करने से पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, Acharya Pramod Krishnam प्रधानमंत्री के स्वागत अभिनंदन में जो जनता है उसको संबोधित करते हुए नजर आएंगे। उसके बाद प्रधानमंत्री जनता को संबोधित करते हुए नजर आएंगे, साधु संतों के साथ बैठेंगे, उनसे चर्चा करेंगे, मंत्रों का उच्चारण होगा।
हम्म
तो इसी तरह से पूरे दिन का विशेष कार्यक्रम रहने वाला। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की बात की जाए तो सवा दस बजे हेलीपैड संभल अचौड़ा क्षेत्र में पहुंचने वाले हैं, जहां पर कल्कि धाम है। तो कहा जा सकता है कि आज का दिन संभल के लिए बेहद खास दिन रहने वाला। उसी के साथ बात की जाए प्रधानमंत्री खुद पूजा अर्चना करेंगे, शिलान्यास करेंगे और उसके बाद मंदिर में आपकी उत्तरी दिशा में मुंह करके जो मंत्र मंत्र है उनका उच्चारण करते हुए नजर आएंगे। तो कहा जा सकता है कि जिस तरह से सनातन धर्म की बात की जाए, सनातन लोगों की बात की जाए, जिस तरह से यहां देखा जा रहा है जो तैयारियां चाक चौबंद महंतों की तरफ से की गई हैं, साधुओं की तरफ से की गई हैं, खुद प्रधानमंत्री आज पहुंच करके मंदिर का शिलान्यास करते हुए नजर आएंगे।
हम्म।
और कहा जा सकता है कि वो अद्भुत पल जिस तरह से अयोध्या में देखने को मिला था, उसके बाद अगर बात की जाए कलयुग के नरेश की बात की जाए, कलयुग नारायण की बात की जाए, तो आज संभल में देखा जा सकता है।
हम्म।
उसी को लेकर के खुद प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति की बात की जाए, राष्ट्रपति ने भी यहां शुभकामनाएं संदेश भेजा है, तो उसको लेकर के कहा जा सकता है कि देश में इस वक्त वो खुशी का माहौल है। उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो वो खुशी का माहौल है। अति पिछड़ा इलाका देखिए संभल आता है, लेकिन उसी बीच अगर बात की जाए लोगों का कहना है विकास की गंगा बहेगी, मंदिर बनने से विकास बढ़ेगा और आसपास के लोगों में, आसपास के क्षेत्रों में जो विकास की नदी है वो तेजी से बढ़ती हुई नजर आएगी। उसी को लेकर के अगर बात की जाए तो खुद मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जिस जिले में पहुंचते हैं, अभी तक की अगर बात की जाए और सरकारों की बात की जाए तो यहां पर मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री पहुंचने से डरा करते थे, लेकिन आज खुद प्रधानमंत्री भाजपा सरकार की अगर बात की जाए, नीतियों की बात की जाए, विकास की बात की जाए, तो उन सभी को लेकर के लोग बेहद उत्साहित नजर आ रहे हैं।
जी। ठीक है। हम्म।
लोगों का कहना है कि जिस तरह से सरकार इस वक्त शासन पूरा ध्यान दे रहा है, देहात क्षेत्र हो, शहरी क्षेत्र हो, सभी पर ध्यान दिया जा रहा है, लेकिन यहां की अगर बात की जाए, संभल की बात की जाए, तो आज कई बड़ी योजनाओं का लाभ लोगों तक मिल सकता है।
ठीक। हम्म। चलिए ठीक है अतुल, शुक्रिया आपका जानकारी साझा करने के लिए।